Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं brake drum coupling के बारे में। हम जानेंगे कि आखिर brake drum coupling क्या होता है, इसका इस्तेमाल कहाँ पर किया जाता है, और साथ में हम ये भी जानेंगे कि types of brake drum coupling, कितने प्रकार के brake drum coupling होते हैं, उसको भी इस वीडियो में हम जानेंगे। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering field से रिलेटेड वीडियोस इस यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ। 830 से ज़्यादा वीडियोस जो हैं अब तक मैंने अपलोड कर दी हैं और मैं रेगुलरली नए नए वीडियोस जो है वो अपलोड करता रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि what is brake drum coupling, आखिर brake drum coupling क्या होता है। तो देखिए, जो brake drum coupling होता है उसके दो पर्पस होते हैं। सबसे पहली बात तो ये फ्लेक्सिबल टाइप ऑफ कपलिंग के अंतर्गत आता है, है ना। तो ये एक कपलिंग है जो कि फ्लेक्सिबल टाइप ऑफ कपलिंग है, उसके साथ में ये एक ब्रेक ड्रम भी प्रोवाइड करता है। इसमें एक ब्रेक ड्रम माउंटेड रहता है, है ना, इस कपलिंग के ऊपर में, सेम उसी स्पेस पे, कपलिंग के ऊपर में ही साथ में, यानी कि कपलिंग और ब्रेक ड्रम दोनों एक का कॉम्बिनेशन है ये, है ना। तो ये कपलिंग को यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरह के ब्रेक शूज़ के साथ हम, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेट हो गया, थ्रस्टर हो गया, बैंड एसेट्रा हो गया, है ना। तो इसका जो मटेरियल होता है इस कपलिंग का, वो भी हाई ग्रेड कास्ट आयरन और कास्ट स्टील का बना होता है। Brake drum coupling जो है वो कपलिंग के साथ साथ ब्रेक ड्रम का भी काम करता है। कपलिंग का काम होता है एक ड्राइविंग शाफ्ट को ड्रिवन शाफ्ट से कनेक्ट करना और पावर को एक शाफ्ट से दूसरे शाफ्ट में ट्रांसमिट करना। जबकि ब्रेक का काम होता है जब रिक्वायरमेंट हो, उस रिक्वायरमेंट के समय में उस सिस्टम को स्टॉप कर देना, उसके मोशन को रोक देना, और ये दोनों ही काम करता है brake drum coupling. Brake drum coupling का इस्तेमाल बहुत सारे जगह पे किया जाता है, जैसे कि आपके किलन के मेन ड्राइव्स में किया जाता है, है ना, विंच मशीन्स में ब्रेक ड्रम का यूज़ किया जाता है, कुछ क्रेन्स में, ईओटी क्रेन्स में भी ब्रेक ड्रम्स का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसके एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा है, और क्योंकि इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि सेम स्पेस पर आपका कपलिंग भी फिट हो जा रहा है और उसके साथ में ब्रेक भी फिट हो जा रहा है। Brake drum coupling चार टाइप्स के होते हैं मोस्टली। सबसे पहला है brake drum pin bush coupling, दूसरा है ब्रेक ड्रम Tyre Coupling, तीसरा है ब्रेक ड्रम Resilient Coupling, चौथा है brake drum gear Coupling. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो थी हमारी ब्रेक ड्रम टाइप कपलिंग के ऊपर। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।